इन कलाकृतियों को देख कर हमें ऐसा लगता है जैसे हम किसी महल में अथ्वा प्राचीन मंदिर में आ गए हों। किन्तु ये है एक वावडी। गांधी नगर के पास अदालुज काओं में बनी ये वावडी भारतिय स्थापत्य कला का एक उत्क्रिष्ट उध्धारन है। ठकुरानी रूडा बाई ने अपने पती राना वीर सिंग वाघिला की स्मृति में वर्ष 1498 में इसका निर्मान करवाया। इस वावडी में जमीन के तल से नीचे पाँच मनजिले हैं और हर मनजिल पर कमरे या विश्राम कक्ष बनाए गए हैं। इसका पूरा स्थापत्य बारीक नकाशी से सजे पत्थर के खंबे और बीम्स पर मजबूती से टिका हुआ है। कहीं भी नजर डालें भारतिय संस्कृती के सुन्दर चिन जैसे कल्पवरिक्ष, अम्रितकुम्ब, नवग्रह, राजा, हाथी, शिंगार कर रही यूफ्तिया, दही का मन्थन कर रही गोपालक महिला, नर्तकिया, और संगीत के वाद्ये बजा रही स्रियों जैसे शिल्प कला के एक से बढ़कर एक उधारन हम देख सकते हैं। प्राचीन काल में ये वावडी, यात्रियों के लिए एक सुरक्षित विश्रामस्थल और पानी का प्रबंद करती थी। आज ये हमारे लिए एक सुन्दर विरासत है। स्वाजनों को और मित्रों को लेकर यहां जरूर आईए। करता है।